सबसे पहले तो परी जी आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत सारा धन्यवाद आपको इस पर चर्चा करने के लिए।
आ, मैं पहले तो आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आप जो कथा संग्रह है एक सागर एक झील, उसके लिए आपको पांडुलिपि सम्मान से विभूषित किया गया है वर्ष 2022 के साहित्य अकादमी मध्य प्रदेश की ओर से।
जी, बहुत सारा धन्यवाद आपका और सभी श्रोतागणों का।
ये कितना महत्वपूर्ण सम्मान मानती हैं आप जिसके लिए आपको सम्मानित किया गया है?
देखिए, सम्मान बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि साहित्य अकादमी से जब आपको कोई सम्मान मिलता है, यानी आपका लेखन जो है उसको एक प्रासंगिकता प्राप्त हो जाती है वहाँ से सम्मान प्राप्त करके। तो ये मेरे लिए बहुत बहुत सम्मानित बात है कि ये सम्मान मुझे मिला और मेरी किताब को इसके लिए चयनित किया गया।
अच्छा, कथा लिखने से आपका नाता काफ़ी पुराना है। और इससे पहले कि हम एक सागर एक झील की बात करें, आपके कथा यात्रा की बात कर लेते हैं कि कैसे आपने लिखना शुरू किया, कैसे आपकी कलम चली और आप उसे कहानी में ढालती गईं।
बिल्कुल, तो इसका श्रेय मैं सबसे पहले बच्चों को दूंगी। पिछले पंद्रह सालों से भी ज़्यादा से मैं शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ी हुई हूँ और लगातार बच्चों के साथ रहने की वजह से संवेदनशीलता देखिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर मैं महिलाओं की बात करूँ तो मैं खुद महिला हूँ और महिलाएं प्राकृतिक रूप से बहुत ज़्यादा संवेदनशील और भावुक होती हैं। तो ये चीज़ें, ये भावनाएं, ये संवेदनाएं जब मुझे लगा कि मैं लिख सकती हूँ और मैंने इन्हें धीरे-धीरे मैंने इन्हें कागज़ पे उतारना शुरू किया और मुझे लगा कि ये बहुत ही सुंदर कहानियों का रूप ले सकती हैं। तो मैं बिल्कुल यही कहूँगी कि बच्चों का बहुत शुक्रिया, उनसे मिली हुई भावनाओं और संवेदनाओं का बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे लगातार लिखने के लिए प्रेरित करते रहा।
तो नारी जगत का प्रतिनिधित्व आप कर रही हैं, तो जाहिर है कि आपके जो उद्गार हैं, जो आपकी भावनाएं हैं, वो कहानियों में जो ढलती हैं, उसमें नारी कहीं एक केंद्र बिंदु होती है।
बिल्कुल संजय जी, मैं बिल्कुल इस बात को आपको बता दूं और मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस कहानी संग्रह का जो जो प्रेरणा है वो हर महिला किरदार है। और एक जो विशेष बात है इस कहानी की कि हर कहानी का मुख्य पात्र महिला है और उसका नाम मीरा है। मैंने जानबूझ करके हर पात्र का नाम, हर जो पात्र है मुख्य वो महिला है और उस महिला का नाम मीरा है, क्योंकि एक महिला कई जीवन को, कई जिंदगियों को एक साथ जीती है। तो इसमें मैंने एक महिला के दृष्टिकोण से उन सारी संवेदनाओं को अलग-अलग कहानियों के द्वारा बताने की कोशिश की है कि कितनी भावनाएं, कितनी संवेदनाएं, चाहे वो महिला कामकाजी हो, चाहे वो महिला एक गृहिणी हो, हम आ, कभी भी महिलाओं को संवेदना और भावनाओं से अलग नहीं रख सकते। तो किस प्रकार की आ, जीवन के अलग-अलग रंग वो अपने एक ही जीवन में जीती है, उन्हें देखती है, इसको आपको पढ़ने को मिलेगा। और मैंने बहुत कोशिश की है कि हर हर महिला हर पाठक, महिला हो या पुरुष हो, वो सब लोग उससे एक, एक बंधन महसूस कर सकें। और एक जो बात जो मैंने लगातार कोशिश की हर कहानी में, और मेरी हर कहानी में अपने आप वो होता गया कि इसको जब आप पढ़ेंगे, इन कहानियों को जब आप पढ़ेंगे तो ये एक दूसरे से जुड़ी लगेंगी। दूसरी बात, ये ग्यारह कहानियाँ किसी भी तरह से किसी अंधेरे की तरफ या किसी निराशा की तरफ नहीं जाती। आप अपने तरह की रोशनी और अपने हिस्से की रोशनी हर कहानी के अंत में और हर कहानी के बीच-बीच में खुद ढूंढ सकते हैं।
कहने का मतलब ये हैप्पी एंडिंग यानी सकारात्मक अंत आप एक कहानी में करती हैं और यही एक लोगों के लिए प्रेरणा का काम करता है। आ, पहली कहानी कौन सी लिखी थी आपने, कुछ याद है?
जी बिल्कुल, मैंने जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि बच्चे हमेशा मेरी बहुत बड़ी प्रेरणा रहे हैं और इन ग्यारह कहानियों को जब मैंने संकलित किया तो उसमें पहली कहानी भी एक पर्यायवाची नाम की एक कहानी है, जो मेरी सबसे सबसे सुंदर कहानी जिसको मैं मानती हूँ, और वो भी एक बच्ची और एक माँ की कहानी है, और वो मेरी पहली कहानी है जिससे कि मैंने कहानी लिखने की शुरुआत की।
अच्छा, तो ये सिलसिला कैसे आगे बढ़ा और आपने इससे पहले एक सागर एक झील जो आपने अभी कथा संग्रह जिसके लिए आपको सम्मानित किया गया, उससे पहले और क्या-क्या रचा है आपने?
जी। जी, मैं कविताएं भी लिखती आई हूँ, बच्चों के लिए भी लिखी हैं मैंने, बड़ों के लिए भी कविताएं लगातार लिखती आई। लेकिन हाँ, कहानी का जो ये सिलसिला रहा वो लगभग कहना चाहिए, अगर बोलूँ तो एक तीन साल पहले अगर मैं बोलूँ तो मैंने लिखना उसको शुरू किया, और फिर लगातार एक कहानी लिखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि नहीं, ये और लिखा जाना चाहिए, जो हम महसूस कर रहे हैं, जो हम जी रहे हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो हम जी रहे हैं, और वही वही सारी बातें जो हम रोज़मर्रा में जीते हैं वही हमारे जीवन के लिए सबसे बड़ी प्रेरणा भी होती हैं, और वही हमारे जीवन में सबसे बड़ी सीख भी होती हैं, सबक भी होते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो उन सबक को, उन सारे सबक को, उन सारी सीखों को और सबको इकट्ठा करके मैंने ये कहानियाँ लिखी। और आप जब पढ़ेंगे तो मुझे लगता है जब पाठक पढ़ेंगे तो इससे बहुत एक एक गहरा बंधन जो उनका बंधेगा, बस उसी की उम्मीद है मुझे।
तो जब पाठकों के हाथ में एक सागर एक झील होगी तब तो वो इसकी जो मुख्य बातें हैं उससे रूबरू हो ही पाएंगे। लेकिन अभी हम जब बात कर रहे हैं तो हमारे श्रोताओं को बताएं कि कौन-कौन से बातों को आपने अपनी इस एक सागर एक झील पुस्तक में उल्लेख किया है और कौन सी कहानी आपको लगता है कि आपके दिल के बेहद करीब है।
जैसा कि मैंने पहले भी बोला कि पर्यायवाची को अगर मैं लूँ, जिसमें एक माँ और एक बच्ची की कहानी है, और बहुत ही एक सरल, बहुत ही एक स्वाभाविक प्रश्न उसने पूछा है, और उस प्रश्न को पूछने के बाद उसका उत्तर भी स्वाभाविक रूप से उसने दे दिया है उस बच्ची ने। और माँ के पास, और उस माँ के पास जो प्रश्न रह गया, जो बात रह गई, उसको जब मैंने समझा तो मुझे लगा कि ये जब ये जो बात है ये पढ़ने के बाद या जानने के बाद हर किसी के पास रह जाएगी। तो पर्यायवाची जो है वो बहुत मेरे दिल के करीब है। एक कहानी और है चिट्ठी, जिसको मैंने बहुत ही मतलब कहना चाहिए प्यार से लिखा है। चिट्ठी जब भी मैं शब्द बोलती हूँ तो मुझे अपना बचपन याद आ जाता है, क्योंकि आजकल जब हम देखें तो बड़ी मुश्किल से हम पोस्ट ऑफिस तक भी जा पाते हैं। किसी बहुत टेक्निकल ज़माना है आजकल, जब हम कंप्यूटर, मोबाइल सब कुछ है हमारे पास। लेकिन उस कहानी को लिखते वक्त मुझे लगातार ये लगा कि जितने भाव, जितने शब्द, जितना सब कुछ, जितना हम अपने मन का सब इकट्ठा करके चिट्ठी में लिख पाते थे, वो अब शायद हम इतनी सारी सुविधाओं के बावजूद भी एक दूसरे से साझा नहीं कर पाते।
हम्म।
चिट्ठी जो है एक कहानी, वो भी मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है। और अगर इस बात की हम बात करें कि क्या-क्या इकट्ठा करके लिखा है, तो आपको भाव बहुत सारे मिलेंगे, प्रेम मैंने बहुत सारा लिखा है और आ, बिल्कुल भी मैं कहूँगी कि निराशावाद की तरफ बिल्कुल भी नहीं है, आशावादी ही लिखा है। और क्योंकि अगर आ, हम बात करें कभी भी तो आशा जो है, आशा हमेशा हमें आगे बढ़ने के लिए जीवन का जो उदाहरण है वो आशा है। अगर आप जीवन को जीते हैं, अगर आप जीवन को समझते हैं, तो आप आशा में ही रह सकते हैं, आप निराशावादी नहीं हो सकते।
हम्म। हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा तत्व जिसको मैं कहूँगी, जो मैंने अपनी कहानियों में हमेशा सम, आ, लिखा कि आशावादी ही लिखा।
वाकई बहुत ज़रूरत है आशा की, क्योंकि हम देख रहे हैं कि समय बदल रहा है और अवसाद और निराशा, डिप्रेशन जैसी चीज़ें हावी होती जा रही हैं। ऐसे में यदि किसी को ऐसी कहानियाँ जो हमें एक पॉजिटिव अप्रोच की तरफ आकर्षित करती हैं, वो अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आने वाले समय में और क्या लिखने की योजना बना रही हैं परी जी आप?
जी, आ, आने वाले समय में बहुत आ, कहना चाहिए आधा काम आ, लगातार मेरा पूरा हो चुका है, ये कहूँ। एक नॉवल लिखने की कोशिश में लगातार लगी हुई हूँ और बहुत हद तक वो पूरा भी कर चुकी हूँ। और बच्चों की कहानियों का एक संकलन बहुत जल्दी लेकर के आऊँगी, उसमें कोशिश में हूँ, क्योंकि बच्चों को मैं कभी भी नहीं भूलती। बच्चे लगातार मेरे जीवन का बहुत कहना चाहिए बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है।
हम्म।
तो उनके लिए छोटी-छोटी लगभग पंद्रह से बीस कहानियाँ मैंने तैयार की हैं, तो बहुत जल्दी उस संकलन के साथ में भी आपसे मिलूंगी।
आप जैसे बहुत सारे लोग हैं जो लिख रहे हैं या फिर लिखने की ख्वाहिश रख रहे हैं, और ख़ासतौर से आप चूँकि महिला जगत से हैं, तो ऐसी महिलाओं से आप क्या कहना चाहती हैं जो कुछ लिखने की इच्छा रखती हैं और इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहती हैं, उनके लिए?
आ, पहले तो मैं सबको धन्यवाद देती हूँ, बहुत सारी बधाई देती हूँ उन सारी महिलाओं को, बल्कि उन सभी लोगों को जो लिखने से संबंध रखते हैं। लिखना लगातार रहना चाहिए और बस यही है कि हम जो भी कुछ लिखें, हम जो भी कुछ लिखते हैं वो सीधा समाज से जुड़ जाता है। तो हमारी लेखनी में वो हर बात हो जो हमारे समाज के लिए, हमारे बच्चों के लिए, बहुत अच्छी हो, महत्वपूर्ण हो, क्योंकि लिखना एक बहुत बड़ा उत्तरदायित्व भी है, ज़िम्मेदारी भी है। तो जब आप लिखते हैं, बहुत बड़े उत्तरदायित्व का काम करते हैं, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी का काम करते हैं, तो ये ज़िम्मेदारी आप ले रहे हैं, इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं, लेकिन इस ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए और अच्छी तरह पूरा करने के लिए मैं आपको बहुत सारी दुआएं देती हूँ और बस यही कहती हूँ कि बहुत सारी आशा लिखें, बहुत सारा प्रेम लिखें।
बहुत अच्छी बात हुई और अच्छी मुलाकात हुई परी जी आपके साथ, और हमने आपकी किताबों के बारे में जाना, आपकी लेखनी के बारे में जाना, आपकी लेखन यात्रा के बारे में जाना, और उम्मीद करते हैं कि आगे भी आपका ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके साथ हैं। Thank you so much.
धन्यवाद संजय जी, धन्यवाद आपको और सभी श्रोतागणों को और आकाशवाणी को भी।